है एवरिवन वेल्कम बेक टो मैं चैनल एमक्रियेट तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करी है work from home office setup पहले मैंने आपके साथ में एक और work from home office setup का वीडियो शेयर किया था उसमें मैंने एक छोटी सी computer table पे अपना पूरा setup किया था और बहुत सारे DIY आपके साथ शेय करने वाली हूं बस मैंने वो छोटी टेबल थी उसे चेंज कर दिया है मैंने यहाँ पर यूज की है यह स्टडी टेबल छोटी टेबल थी तो उसके अंदर मुझे सामान रखने में थोड़ी दिक्कत आ रही थी क्योंकि मेरे पास कुछ बुक्स भी है जिने भी मुझे सब्सक्राइब के पढ़ रही थी तो मैंने सेम शॉप से चाकर फर्नीचर की जो शॉप होती है सेम टेबल वहां से बनवाई है तो मुझे वहां ओनलाइन के कंपेरिजन में तो बहुत सस्ती पड़ी है अब मैं दीरे दीरे इस टेबल पर अपना सामन जमाना स्टार्ट करत अब देखेंगे तो नीचे की साइड भी हाँ पर काफी सारी बुक्स रखने के लिए शेल्फ है तो वहां पर भी रख सकते हैं अभी मैं नहीं रख रही हूं क्योंकि मेरी छोटी सी एक साल की बेटी है तो वह सब भिखेर देगी अब मैं यहां पर यह यूश कर रही हूं जो DIY करके मैंने लगबग एक डड़ महीं ने पहले ही बनाया हुआ है तो अगर आपने नहीं देखाया है तो मैं इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और यह बहले कुल वेस्ट मटेरियल से बना हुआ था अब इसके साइड में रख रही हूं प्लांटर जिसका प्लांटर मैंने खुद से डिजाइन करके बनाया था तो इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी तो आप देख लीजिएगा अब उसके बाद एक और यह चोटा सा मिनेचर प्लांटर है यह वाटर प्लांट है तो इसके अंद है मैंने एक CFL जो खराब हो चुका था तो मैं यहां पर बना रही हूं एक राजस्थानी मैन जो राजस्थानी कलजर जो पगड़ी वाले जो लोग होते हैं वो तो मैं यहां पर बना रही हूं यहां पर वाला पार्ट जो स्प्रिंट ताइप में आप देख रहे हो ना इस तो आने वाले वीडियो को भी आपको देखना है और इस वीडियो को भी आपको देखना है सब्सक्राओं कर तो आने वाले वीडियो को भी आपको देखना है और इस वीडियो में और एक तक बने रहना है तक आपको पता चल जा जाए कि मैंने खुद से बनाकर इसमें जो चीजे यूस की है वो कैसे बनाई है तो अब मैंने यहां पर पगडी को मल्टी कलर में से पैंट कर दिया है अब यहां पर हम पगडी में प्रिंट डालेंगे वाइट कलर की तो यहां पर मैंने वाइट कलर की इस पगडी में प्रिंट डा अब मैं इसका फेस बना रही हूं सारे DIY में इस वीडियो में इसलिए नहीं बता सकती क्योंकि वीडियो की लेंद काफी लंबी हो जाएगी तो फेस लगबग बन चुका है अब इसके नीचे की बोडी बनाने के लिए मैं यहां पर पेपर का एक छोटा सा कप यूज कर रही तो हमारा DIY बनकर रेडी है और इसे में रख में जा रही हूं सामने टेबल पर यहां पर मैंने इसको रख दिया है प्लांट के पास में जो काफी अच्छा लूप दे रहा है क्योंकि थोड़ा कलरफुल है तो यह काफी अच्छा लग रहा है अब यहां पर मैंने यह फेस ज इसका description box में दे दूँगी मैंने यहां पर ऐसे बहुत सारे कोस्टर आप बोल सकते हो यह डाइलिंग मैट बोल सकते हो यह मैंने वी मार्ट से खरीदे थे अब में यहां पर रख रही हूं यह बुद्धा यह मैंने खरीदा है इस पेशल अपने स्टेडी टेबल के लिए त पर रख दूँगी अब यहां पर मैंने यूस कर रही हूं यह एक बोटल तो इसका भी मैंने वीडियो बना के डाल रखा है तो मैं लिंक आपको description box में दे दूँगी मैंने यहां पर सारे DIY ही यूस किये हैं जो मैंने पहले बना रखे हैं या नए भी बनाए हैं तो यह सारे DIY मैं आपके साथ मैं share करती रहती हूं क्योंकि कुछ तो मैंने पहले वीडियो डाल रखे हैं और फुचके में अभी डाल दूँगी तो यह वाच है यह वाच भी मैंने खुद से बनाई हैं तो इसका वीडियो में इस वीडियो में नहीं दे सकती थी आपको इसलिए मैं इस इसको भी मैं आपको बाद में जो भी वीडियो डालूंगी ना उसके उसमें एड कर दूँगी हो सता हो मैं इसको शॉट्स में आपके साथ शेयर करूं तो इसलिए आप चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि बहुत सारे इंट्रस्टिंग डियाइवा तो दिवाली से रिलेटेट इतने सारे डियाइवाय हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं जिसके में लॉंग वीडियो भी डालूंगी और शॉट्स तो मैं डेफिनेटली डेली डालती ही हूं तो इसलिए आप से एक भी वीडियो ना चुके और आप सारे शॉट्स किजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग